सभी भाइयों को नमस्कार। सभी भाइयों को नमस्कार। लास्ट वीडियो में मैंने बताया था आपको कि ग्रीसिंग इम्पोर्टेंट क्यों है, और बोला था कि अगली वीडियो में आपको हवा का प्रेशर कितना होना चाहिए टायरों में वो बताऊंगा। तो भाई वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो मेन चीज़ जो है वो है कि भाई आपके जो टायर है उनमें हवा कितनी होनी चाहिए, <clears throat> क्योंकि भाई ये बहुत मायने रखती है आपके ट्रैक्टर के लिए। क्योंकि अब अगर भाई हवा का प्रेशर टायर में सही नहीं रहने का तो भाई ट्रैक्टर सही तरीके से जोड़ नहीं लगाने का, सीधी सी बात है। पहले हम फ्रंट जो टायर है उनकी बात करते हैं, ठीक है। भाई ये जो टायर है हर ट्रैक्टर में अलग साइज़ होता है इनका, सबसे मेन। तो भाई हवा भी अलग तरीके से भरनी चाहिए। और भाई फिर दूसरा रीज़न है कि आपका ट्रैक्टर कहाँ चल रहा, खेती में चल रहा, रोड पर चल रहा, तो उस हिसाब से हवा भरी जाएगी इनमें। तो अगले जो टायर है <clears throat> इनमें अगर हम खेती में यूज़ करें तो भाई इनमें हवा का प्रेशर लगभग छब्बीस रहना चाहिए, सत्ताईस हो जा, छब्बीस हो जा, पच्चीस हो जा। अगर रोड पर चला तो भाई वो प्रेशर थोड़ा अलग होगा, अट्ठाईस हो जा, तीस हो जा। तीस से ऊपर फिर अगर ज़्यादा भरेंगे हम तो भाई ट्रैक्टर सामने से फिर कूदेगा, जंप करेगा। तो भाई अब रियर जो टायर है अपने, जो मेन टायर है, जो काम करते हैं लोड पे, जो भाई जिनका मेन काम है वही टायर, ठीक है, पिछले वाले टायर, इनमें भाई हवा का प्रेशर आपका अगर आप खेती में यूज़ करते हो तो भाई अठारह सत्रह रहना चाहिए, मतलब हवा थोड़ी कम रहनी चाहिए, क्योंकि टायर स्लिपिंग होने का जोर बढ़िया लगा होगा। अगर रोड पे यूज़ कर रहे हैं आप तो भाई हवा बीस रहनी चाहिए, लगभग उन्नीस बीस इक्कीस तक रहनी चाहिए, इससे ज़्यादा तो बेकार हवा भरनी। अगर फिर भी आपके टायर स्लिप हो रहे, उसका जो कारण है हवा का प्रेशर सही नहीं बना पा रहा ट्रैक्टर, या फिर टायर स्लिप हो रहे, वेट कम है आपके ट्रैक्टर का, तो भाई आप एक्स्ट्रा वेट लगा सको यहाँ पे, लगभग बीस बीस पच्चीस के जी के जी के दोनों साइड लगा दो, पचास के जी के भी आ जा तो एक्स्ट्रा वेट यूज़ कर सको आप। और अगर आपका ट्रैक्टर जंप कर रहा है, मतलब कि कूद रहा है, तो आप हैवी ड्यूटी बम्पर लगा सको जिससे आपका ट्रैक्टर जंप ना करे। चलाने में बहुत मज़ा आएगा, स्मूथ चलेगा, चिपक के चलेगा रोड पे। और भाई हवा का प्रेशर सही रहेगा तो उस तब भी आपका ट्रैक्टर बढ़िया चलेगा, स्मूथ चलेगा, रोड पे चिपक के चलेगा, और हवा तो कम ज़्यादा रहेगी तो आपका ट्रैक्टर जंप करेगा, स्लिप करेगा टायर, ट्रैक्टर को चलाने में मज़ा नहीं आएगा। मतलब बहुत सारे रीज़न हो भाई ट्रैक्टर की देखभाल करने के लिए। तो आप अपने ट्रैक्टर को बढ़िया तरीके से रख सको, हर चीज़ का ध्यान रख सको भाई। अलग अलग किताबें आती हैं उनमें पढ़ सको, जिनकी बुक होती है उसमें लिखा है हवा का प्रेशर कितना होना चाहिए, क्या करना चाहिए। तो बस यही थी आज की वीडियो भाई, thank you.